बॉलिवोड में अब शादी से पहले प्रेगनेंट होना कोई नई बात नहीं है कई ऐसी एक्रिस्स हैं जो शादी से पहले ही प्रेगनेंट हो चुकी है इस लिस्ट में अब स्वरा भासकर का नाम भी जुड़ गया है तो आज बात करेंगे स्वरा भासकर की स्वरा भासकर ने शादी के तीन महीने बाद प्रेगनेंट हो गई थी और अब बात करेंगे बॉलिवूड एक्ट्रेस इलियाना डिक्रूस की एक्ट्रेस ने हर ही में अपनी फ्रेग्रेंसी के अनाउंस्मेंट हर कर हर किसी को हैरान कर दिया है इलियाना ने अब तक शादी नहीं की है और वे बिना व्याई मा बन गई है एक्टरेस इन दिनों अपनी बेबी बंप को फ्लॉंट करती शोसल मेडिया पर तस्वीरे शेयर कर रही है रिपोर्स की माने तो वे कैटरीना कैफ के कजिन और मॉडल सेबेस्टियन लॉरेंट मिशेल को डेख कर रही है हाला कि खुद कभी भी इलियाना ने अपने रिलेशन्शिप को लेकर कुछ कहा नहीं है बॉलिवोट के बनेत्री नेहा धूपिया ने अपने बॉइफ्रेंड अंगर वेदी से 10 मई साल 2018 में शादी की थी नेहा की शादी के बाद भी एक खबरे रही थी कि नेहा ने प्रेगनेंट होने के बाद ही शादी की थी 18 नमंबर साल 2018 को नेहा ने बच्चे को जन्म दिया था इसके बाद से लगातार ये खबरे आती रही कि नेहा शादी से पहले ही प्रेगनेंट हो गई थी नेहा ने बाद में ये कहा कि प्रेगनेंसी के दौरान उन्हें कहीं से भी काम का ओफर नहीं आया है बॉलिवुट की तॉप एक्ट्रिस आलिया भट भी शादी से पहले प्रेगनेंट थी उन्होंने अपने अपरेल 2022 में ब्रमास को को स्टार रडबीर कपूर संग साथ फेरे लिये थी एक्ट्रिस नमंबर में बेटी रहा की मा भी बन गई थी आलिया भट ने इसी साल 14 अपरेल को रडबीर कपूर के साथ साथ फेरे लेकर नई जिन्दगी की शुरुआत की है इसके करीब दो महिने बाद ही जूर में आलिया ने अपनी प्रेगनसी की खबर साजा की थी जिसके बाद 6 नमंबर को आलिया ने बेटी को जन्म दिया है और अब बात करेंगे बॉलिवोड के अबनेत्री नीना गुपता की अबनेत्री नीना गुपता आज महिलाओं के बीच किसी आइकॉन से कम नहीं है नीना का 80 के दशक में कृकेटर विवियन डिचर्ट के साथ अफ्यारता दोनों के सम्मंद बने और नीना प्रेगनेंट हो गए लेकिन विवियन ने बाद में ही शादी करने से मना कर दिया लेकिन नीना ने होसला नहीं हारा और बेटी को जन्म दिया आज निना की इस कदम के लिए काफी तारीफ भी की जाती है